गुड मॉर्निंग आज है नवंबर की पाँच तारीख और इस समय जो है गुलदाउदी में इस तरीके से कलियाँ आ गई होंगी, सभी जो भी वैरायटी होंगी और नर्सरी में जो भी मिल रहे हैं, वो आपको ब्लूमिंग भी जो है देखने को मिल सकती है क्योंकि वो इम्पोर्ट किए होते हैं। तो कलियाँ आने के बाद हमें कौन सी ऐसी जो है सावधानियाँ बरतनी चाहिए और कौन सी जो है मिस्टेक नहीं करनी चाहिए ताकि हमारा पौधा जो है बड़े आराम से अच्छे तरीके से फाइनल स्टेज पे जो है पहुँच पाए। तो हेलो दोस्तों, आपका मेरे गार्डन में स्वागत है। तो चलिए बात करते हैं गुलदाउदी यानी कि chrysanthemum. बहुत सारे जो है इसके नेम है, चंद्रमल्लिका भी बोलते हैं, यानी कि अलग अलग स्टेट में जो है अलग अलग नेमों से जो है इसे जाना जाता है। वैसे आप chrysanthemum जो है बेसिकली इंग्लिश नेम है इसका। तो देखिए इस तरीके से अगर गुलदाउदी में कलियाँ आ गई हैं, अभी देखिए इस समय पिंचिंग तो बिल्कुल ही स्टॉप करना है। पिंचिंग आपने कभी नहीं, जो है इस समय नहीं करना है पौधे की। अगर बात करें तो तीन पिंचिंग ही काफ़ी होती है गुलदाउदी में, वैरायटी के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो अगर कलियाँ इस तरीके से आ गई हैं तो सबसे पहले अपने काम वो नहीं करना है कि मान लीजिए आपके पौधे में किसी भी चीज़ का अटैक हो गया, पेस्ट हो गया या फिर माइट एफिड किसी चीज़ का भी अटैक हो गया, तो आपने ट्रीटमेंट के तौर पे इनको जो है फंजीसाइड हो गया, चाहे नीम ऑयल हो गया, किसी चीज़ से यानी कि किसी भी पेस्टिसाइड से, फंजीसाइड से इन पौधों पे स्प्रे तो बिल्कुल नहीं करना है कीट पतंगों से छुटकारा दिलाने के लिए। क्यों नहीं करना है? देखिए चाहे ऑर्गेनिक हो चाहे केमिकल हो, जिस भी कंडीशन में यूज़ करें हम, तो क्या है कलियों पे पड़ेंगे तो कुछ ना कुछ तो इफ़ेक्ट तो करेंगे ही करेंगे, कीट पतंगों को मारेंगे, लेकिन कलियाँ भी जो है हमारी ख़राब हो सकती है, इनमें भी जो है प्रॉब्लम जो है हो देखने को जो है मिल सकता है। इसीलिए आपने क्या करना है, कोई भी रोग लगा हो लेकिन आपने इस पे फंजीसाइड से छिड़काव नहीं करना है, कलियों पे बिल्कुल नहीं करना है। अब बात करें कि फिर हमें छुटकारा कैसे दिलाए कीट पतंगों से जो कि पौधों पे अटैक हो गए हैं, तो आपने क्या ऊपर का पार्ट छोड़ दीजिए, नीचे नीचे जो है आप स्प्रे कर सकते हैं, नीचे नीचे। ध्यान रखिए कि कलियों पे जो है छींटे जो है ना पड़ने पाए। सबसे पहले तो ये आपने गलती नहीं करना है। और समय समय पे अगर आपने इनका ट्रीटमेंट किया होगा तो ये समस्या जो है आएगी नहीं। तो मेरे पौधों में देखिए कलियाँ भी स्टार्टिंग स्टेज पे थी, मतलब आई नहीं थी, तब इनमें जो है वैसे रोग तो अभी लगा नहीं था, लेकिन जो मेरे चिल्ली के पौधे हैं उनमें जो है एफिड का अटैक हो गया था, जो ब्लैक बग्स होती हैं उनका, तो वो राख से भी जो है सिंपल भाग जाती है। उसी समय क्या है मैंने इन पर छिड़काव कर दिया था राख का, ताकि इनमें भी किसी प्रकार का समस्या ना देखने को मिले। और इसमें जो है इस साल तो कोई अटैक नहीं है। दूसरा काम करना है हमने, जैसे पौधे को आप शिफ्ट करा रहे हैं इधर से उधर आपने कराना है, जैसे धूप के अकॉर्डिंग, तो ध्यान रखिए मूवमेंट कराते समय ना बड़े प्यार से इनको उठाना है और पॉट को बड़े प्यार से जो है रखना है। अगर आप क्लीनिंग भी कर रहे हो, साफ़ सफाई भी कर रहे हो, पॉट को उठा के इधर से उधर कर रहे हो, फिर भी उस समय भी जो है अपने ध्यान देना है। नहीं तो क्या है थोड़ी सी इसके जो है टक्कर बजी तो ये इनके स्टेम जो होते हैं ना टूट जाते हैं। ये देखिए अभी मैं सफ़ाई कर रही थी मतलब आज नहीं, दो तीन दिन पहले सफ़ाई किया था मैंने। और इसको जो है ये पॉट जो यहाँ पे था, यहाँ से शिफ्ट करके मैंने यहाँ रखा ताकि मैं नीचे से क्लीन कर सकूँ। तो इस चक्कर के इस दौरान जो है एक इस, इनकी जो यहाँ की ब्रांचेस थी ना वो टूट गई। और ये देखिए, ये भी थोड़ी सी हरकत लगी है, ये देखिए इस तरीके से टूट जाएँगे। और वो तो बड़ी सी ब्रांचेस थी और क्या है, पौधे का शेप देखिए ख़राब सा हो गया। यहाँ पे देखिए ये ये जो है ना यहाँ पे एक ब्रांचेस थी, एक और टूट गया। हल्का सा बस मेरे हाथों के द्वारा ही लगा और जो ब्रांचेस है टूट गई। तो पौधे अच्छे तरीके से गोल में था, लेकिन अब इसकी शेप जो है बिगड़ गई है। तो ये गलती आपने नहीं करना। अगली मिस्टेक ये नहीं करना है कि जैसे पानी का कंट्रोल, पानी का कंट्रोल बहुत ज़रूरी है। अब मान लीजिए गमले की मिट्टी देखिए अभी गीली है और आपने चेक नहीं किया, दोबारा से रूटीन बना हुआ है कि सुबह शाम या फिर एक टाइम हमने पानी देना ही देना है पौधों को, तो इस चक्कर में आपने सभी पौधों को पानी दे डाला, लेकिन गमले की मिट्टी आपने चेक ही नहीं किया कि मिट्टी में तो भाई ऑलरेडी नमी है, पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस चक्कर में भी पौधे हमारे ख़राब हो जाते हैं, अचानक से ख़राब हो जाएँगे। तो ये गलती जो है हमने नहीं करना है। अगला जो है देखिए वीड वगैरह तो उगते रहते हैं, तो इसको भी उखाड़ना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये जो है पौधे की एनर्जी जो है खुद लेके बैठ जाते हैं, तो इनको तो हटाना हटाना ही है। और ये जो जैसे आप देख रहे हैं ना इसमें ये ये नीचे पत्तियाँ जो है ड्राई हुई पड़ी हैं, अब ने क्या हमने इनको हटाया नहीं, तो फंगस वगैरह कीट वगैरह जो है इसमें अटैक कर सकते हैं, तो इसीलिए क्या है इनको हटाना। ये देखिए मिली बग भी जो है इसमें लगा हुआ है, लेकिन ये लग रहा है मेरे ख्याल से मरा पड़ा है। तो देखिए इस तरीके से फंगस भी लग सकते हैं और कीट वगैरह भी जो है आ सकते हैं, इसीलिए क्या है इनको हटा दीजिएगा। ये देखिए, तो ये गलती मत कीजिएगा कि पत्तियाँ देखा सूखा और पौधे पे ही छोड़ दिया। ये देखिए अभी इसमें अच्छे तरीके से एयरेशन भी जो है होती जाएगी इस तरीके से। अगला जो काम है सपोर्ट, सपोर्ट जो है दे के रखिए पौधों पे, स्टिक से दीजिए, उसके बाद जो है आप धागे से या फिर किसी भी चीज़ से जो है नॉट कर सकते हैं। इसे जो है मैंने देखिए इस तरीके से ये स्टिक ले लीजिए, स्टिक से चारों तरफ इनको सपोर्ट दे दीजिए, ताकि अभी तो चल जाएगा काम, लेकिन जब ये ब्लूम होंगे ना, ये कलियां जो ब्लूम होंगी तो इनका वेट ज़्यादा हो जाएगा स्टेम का और ये झुकेंगी, तो झुकेंगी तो क्या ये जो इनकी टहनियाँ होती है वो टूट सकती है, इसलिए सपोर्ट देना बहुत ज़रूरी है। अगला इनको जो है पोटेशियम युक्त खाना दीजिए, लिक्विड फर्टिलाइजर हफ्ते हफ्ते फीड करना है आपने, जब तक कि, कि जो कलियां हैं ब्लूम नहीं हो जाती। ब्लूम होने के बाद कुछ नहीं देना, सिर्फ पानी हमने देना है। तो इस बात का जो है कंट्रोल कर रखे कि खाद जो है भूलना नहीं है, खाद हमें देना ही देना है chrysanthemum, क्योंकि हैवी फीडर है और हम अच्छे तरीके से अगर इनको हमने फीड नहीं कराया तो ये सही तरीके से इनकी कलियाँ ओपन नहीं हो पाती हैं। और जो आखिरी है मिस्टेक आपने ये नहीं करना कि पौधे को ऐसी जगह मत रख दीजिए जहाँ पे इनको जो रात की जो ओस होती है वो मिले ही ना।
अगर ओस नहीं मिलेंगे तो कलियाँ अच्छे तरीके से नहीं आएँगी, पौधा अच्छे तरीके से ब्लूम नहीं हो पाएगा। जैसे ये तो मैंने देखिए टेम्प्रेरी बेसिस पे रखा हुआ छोटे छोटे कंटेनर है, ऊपर ये देखिए ये है और इससे ढक गया है तो ये शेड में आ गया इसके। तो ऐसे हमने नहीं रखना है क्योंकि इसको तो मैं हटाती रहती हूँ, तो ऐसे नहीं रखना है, यानी कि अंडर शेड ना जो है पौधे को नहीं रखना है, इनको पूरा फुल ओपन में रखिए ताकि इनको धूप में मिले और रात की जो फॉग होती है, शबनम की जो बूंदें होती हैं वो भी मिले। ठंडी रातें मिलेंगी इनको अच्छी तरीके से पूरा ओपन, तो पौधे की कलियाँ स्ट्रांग होगी और जिन भी पौधे में कलियाँ नहीं आई हैं अभी तक तो आने लगेंगी और पौधे अच्छे तरीके से ब्लूमिंग पे जो है चला जाएगा। अब ये छोटे छोटे लिफाफे मेरे मेरे लगे हुए हैं chrysanthemum, क्योंकि बहुत सारे पौधे हैं तो मैंने इनमें भी लगा दिए हैं नर्सरी वाले पॉट में। अब इनको मैंने वन टाइम ही पिंचिंग किया था क्योंकि ज़्यादा पिंचिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्या है कि इसका पॉट छोटा है तो थोड़े से ही मात्रा में फूल आए तो काफ़ी अच्छे लगेंगे। तो इस तरीके से देखिए, तो इस तरीके से भी जो है आप chrysanthemum जो है लगा सकते हैं। तो बस ये आ, कुछ टिप्स हैं, अगर आप फॉलो करेंगे तो क्या है आपके पौधे जो है सही सलामत रहेंगे और जो है कोई समस्या जो है देखने को नहीं मिलेगी। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली अपडेट के साथ। Happy gardening, bye bye.